हेलो एवरीवन, कैसे हैं सभी बच्चे? आई होप आप सभी बच्चे बहुत बहुत अच्छे होंगे एंड बहुत ही अच्छे से सभी बच्चे पढ़ाई भी कर रहे हैं, राइट? सो जल्दी से मुझे हाय हेलो गुड मॉर्निंग सब बता दो, सब एक अच्छे से ग्रीट व्रीट कर लो। Good morning everyone. सो बच्चे, आई होप सभी बच्चों की तैयारी बहुत अच्छी चल रही है, राइट? सभी बच्चे अपने खाने पीने का ध्यान रख रहे हैं, सभी बच्चे पढ़ाई अच्छे से कर रहे हैं और एग्जाम्स की तो एकदम अच्छे से तैयारियां कर रहे हैं। कर रहे हैं ना भाई? जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में सभी बच्चे बताएंगे हाँ या ना। सो, बच्चे, आज मैं आपके लिए जो लेके आई हूँ lecture, it is based on term two exam preparation. आप लोगों का टर्म टू एग्जाम आने वाला है, उसकी प्रिपरेशन करनी है हमें with some tips and tricks, जहाँ पे बच्चे मैं आपको ये बताऊंगी कि आप लोगों को आंसर कैसे लिखने हैं, आपके पेपर में जो भी क्वेश्चंस आते हैं उनको कैसे अटेम्प्ट करना है, राइट? कौन सा क्वेश्चन किस तरह से लिखना है, क्या क्या आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे स्पेसिफिकली बच्चे साइंस बायोलॉजी में, राइट? ये जो टिप्स एंड ट्रिक्स है बेटा, ये तो आपको सभी एग्जाम्स में फॉलो करनी है, चाहे किसी का भी एग्जाम हो, ये टिप्स एंड ट्रिक्स अगर आप याद रखोगे आपके लिए एग्जाम में क्वेश्चंस का आंसर लिखना हो जाएगा बहुत ज़्यादा इजी, राइट? फिर बेटा उसके अलावा जो क्वेश्चंस कराऊंगी वो आपके मेनली साइंस बायोलॉजी से है, ठीक है? सो बच्चे, we will be doing some most important questions. कुछ क्वेश्चंस आज करेंगे, कुछ क्वेश्चंस हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है बच्चे? सो बेटा with some tips and tricks we will be doing some most important questions, जहां पे मैं कराऊंगी आपको पूरी एग्जाम की प्रिपरेशन ऑफ टर्म टू, कि भाई आपके साइंस बायोलॉजी से क्या क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। क्लियर है सभी बच्चों को? सो, बच्चे जल्दी से सभी बच्चे ज्वाइन कर लें, अपने फ्रेंड्स को बोलिए ज्वाइन करने को, लिंक शेयर करना है लिंक शेयर कर दीजिए क्विकली एवरीवन। बहुत जल्दी से सभी बच्चे लिंक शेयर करेंगे अपने सभी फ्रेंड्स को, ताकि यार साथ में फ्रेंड्स के पढ़ोगे सो एक अच्छी प्रिपरेशन होती है, राइट? ग्रुप स्टडी भी अच्छी है, सेल्फ स्टडी भी अच्छी है, राइट? कुछ टाइम आपका होता है कि आप सेल्फ स्टडी पे इन्वेस्ट करो, कुछ टाइम आपको ग्रुप में भी इन्वेस्ट करना चाहिए स्टडी पे। रीजन बीइंग कि बेटा जब आप ग्रुप में बैठते हो आपको चार और नई चीज़ें पता चलती है कि अच्छा मैम ने ये बताया था, ओके मैम ने ये ऐसे लिखने को बोला था, ओके मैम ने बताया था कि ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। सो ग्रुप स्टडी इज इंपॉर्टेंट, इसलिए बच्चे जल्दी से क्लास का लिंक शेयर कर दीजिए, सभी फ्रेंड्स को बोल दीजिए, they can also join the class.
ठीक है। और अगर कोई बच्चा अभी नहीं देख सकता तो वो बच्चा बाद में ज़रूर देखे, बिकॉज ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है, राइट। सो बच्चे, ओके, सो आप लोगों की एक आदत है जो कि मतलब ये यूजुअली सभी बच्चों की आदत होती है। मैं जब छोटी थी, when I was in ninth standard, मेरी भी आदत थी कि the moment when I find any easy question in the exam, मैं ऐसे बस पन्ने भरने लग जाती थी। या सो दैट मोमेंट, जिस टाइम आप क्वेश्चन पेपर देखते हो और आपको दिखता है कि अरे ये तो बड़ा इजी क्वेश्चन है, आप उस क्वेश्चन के पीछे से हाथ धो के पड़ जाते हो कि भाई आज तो हमने इसी क्वेश्चन पे पीएचडी करना कर डालनी है। इस उसी क्वेश्चन को आप ऐसे भर भर के लिखाते हो, राइट। सो बच्चे, that is wrong, that is very wrong. So उसी से रिलेटेड मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जिनको आपको रखना है बिल्कुल ध्यान में, राइट। बिल्कुल ध्यान में रखना है बच्चे, एंड उसके बेसिस पे आपको करके आने हैं क्वेश्चंस। क्या टिप्स एंड ट्रिक्स हैं देख लें जल्दी से, तो भाई देख लेते हैं। सो, बच्चे, how to write the answer in exams, कैसे हमें आंसर को फ्रेम करना है, कैसे क्वेश्चन को आंसर करना है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे समझेंगे। सबसे पहले है कि चॉइसेस गिवन। आपको पेपर में बहुत सारी चॉइसेस गिवन होती है। आपका पहला सेक्शन होता है वन मार्कर्स का, जहाँ पे आपको एक मार्क के क्वेश्चंस गिवन होते हैं। उसमें कुछ पंद्रह, बारह या पंद्रह क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से बच्चे आपको कुल दस या चॉइसेस गिवन होती है, दस या बारह क्वेश्चन करने होते हैं। अगर बारह क्वेश्चन है तो आपको नौ या दस करने होते हैं, और पंद्रह क्वेश्चन है तो आपको दस या बारह क्वेश्चंस करने होते हैं। सो, बच्चे चॉइसेस का ध्यान रखना है, ठीक है। क्वेश्चन पेपर जब आप पढ़ना शुरू करोगे ऊपर ज़रूर देखो कि वहाँ पे लिखा होगा एनी फोर या एनी फाइव या एनी टेन, एनी ट्वेल्व। तो टोटल जितने भी क्वेश्चंस हैं उसमें चॉइसेस का ध्यान रखो कि भाई हमारे पास कितने क्वेश्चंस की चॉइसेस है। उसके बाद बच्चे देखिए कि आपके पास अच्छा ये पंद्रह क्वेश्चन है जिसमें से आपको कुल दस करने हैं, सिर्फ दस करने हैं, आप कोई भी पांच छोड़ सकते हो। सारे क्वेश्चन नहीं करके आना, बिकॉज इन दैट केस बच्चे एग्जामिनर पता है क्या करती है, अगर उसको पता चल जाए कि आपने सारे क्वेश्चन किए हैं, they can deduct the marks, वो आपके मार्क्स काट सकती है, वो नेगेटिव मार्किंग कर सकती है आपकी, ठीक है। So as per the instructions, जो इंस्ट्रक्शंस आपको गिवन है उसी के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है। सो चॉइसेस ध्यान देना, पंद्रह में से दस क्वेश्चन करने हैं तो देखो कि कौन से ऐसे पांच क्वेश्चन हैं जिनमें आप थोड़ी बहुत भी गलती कर सकते हो।
एक परसेंट चांस है कि अच्छा ये मुझे नहीं आ रहा, सो ये इसमें या थोड़ा सा एक पॉइंट है कि यार ये याद नहीं आ रहा, सो आप उसको छोड़ देंगे। वो मोस्ट टेन क्वेश्चंस करेंगे आप उन पंद्रह में से। अगर आपको दस करने का चॉइस गिवन है, वही दस करेंगे जो आपको एकदम बेस्ट आते होंगे, ठीक है। सो पहली चीज़ आपको चॉइसेस का ध्यान रखना है। दूसरी चीज़ बच्चे, आप क्वेश्चंस को रीड करोगे बहुत अच्छे से। कई बार क्या होता है, एक क्वेश्चन में दो दो तीन तीन पार्ट्स गिवन होते हैं, ठीक है, तीन पार्ट्स गिवन होते हैं, एक ही क्वेश्चन में तीन पार्ट गिवन होते हैं। तो बच्चे आप लोग क्या करते हो, आप पहला पार्ट आंसर कर देते हो, दूसरा पार्ट आंसर कर देते हो, तीसरे पार्ट को आप आंसर ही नहीं करते हो, या आप पहला पार्ट और दूसरा पार्ट इतना ज़्यादा एक्सप्लेन कर देते हो कि आप थर्ड पार्ट के बारे में ही नहीं सोचते, उसको आधी लाइन में ख़त्म कराते हो। भाई आपको क्या मालूम, आप ये तो देखो कि कौन सा पार्ट कितना रिक्वायरमेंट वहाँ पे है उस आंसर की। हो सकता है कि फर्स्ट पार्ट में आपसे कोई डेफिनेशन पूछा कि सपोज आपसे पूछा व्हाट इज एंटीबायोटिक या डिफाइन एंटीबायोटिक, ठीक है, उसी क्वेश्चन में सेकंड पार्ट है give an example, and then third part है how antibiotics work against bacterial infection. So बच्चे डिफाइन एंटीबायोटिक्स, सिंपल, ये बहुत एक सिंपल सी डेफिनेशन है, सिर्फ डेफिनेशन लिखना है, एग्जाम्पल लिखना है सेकंड पार्ट में। थर्ड पार्ट में you will have to explain more, जहाँ पे बच्चे आपका दो से तीन लाइन का वो पार्ट का आंसर बनेगा कि how antibiotics work against the bacterial infection, ठीक है। सो उसमें आपको ध्यान रखना है, क्योंकि वहां पे अगर आप कम लिख दोगे, राइट, अप्रोप्रिएट नहीं लिखोगे, प्रॉपर नहीं लिखोगे, वहां पे आप मार्क्स लूज कर जाओगे, ठीक है। So read the questions carefully, very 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 carefully, ध्यान से पढ़ना है। जो जो रिक्वायरमेंट्स हैं, जो आपसे पूछा है उसके अकॉर्डिंग आप टू द पॉइंट आंसरिंग करोगे। टू द पॉइंट आंसरिंग मतलब जितना पूछा है उतना आंसर करके आना है। वही चीज नहीं कि तुम्हें एक इजी क्वेश्चन मिला कि यार ये तो मेरा मनपसंद आ गया, मुझे आता है ये, मैं तो भर आऊंगा पेजेस या मैं भर आऊंगी पेजेस, नहीं, टू द पॉइंट आंसरिंग करनी है। जो पूछा है, डिफाइन एंटीबायोटिक्स, एंटीबायोटिक्स की डेफिनेशन पूछी है लिख दो, एग्जाम्पल पूछा है फॉर एग्जाम्पल करके लिख दो, how antibiotics work against the bacterial disease, कैसे काम करती है, बस मैकेनिज्म लिख दो। उससे आगे हमने पेजेस नहीं भरने हैं। जितने नंबर का क्वेश्चन है उस हिसाब से आप लिखोगे आंसर। एक नंबर का क्वेश्चन है मैक्सिमम एक से दो लाइन में खत्म। दो नंबर का क्वेश्चन है मैक्सिमम तीन से चार लाइन में खत्म। तीन मार्क्स का क्वेश्चन है छह से सात लाइन, मैक्सिमम आठ लाइन में खत्म। पांच नंबर का क्वेश्चन है तो उसको हम बच्चे एक डेढ़ पेज तक, वन एंड हाफ पेज तक मैक्सिमम लिखते हैं, ठीक है। So to the point answering आपने करनी है क्वेश्चंस की।
लास्ट एक बार ही क्वेश्चन का आंसर लिख लिया, फिर वेरीफाई करो आंसर को। वेरीफाई मतलब एक बार उसको फटाफट से देख लो कि भाई मैंने सारा पार्ट्स जो पूछा है क्वेश्चन में उसको मैंने आंसर किया है या नहीं किया है, ठीक है। अगर बेटा आपको क्वेश्चन में दो पार्ट्स गिवन है, भाई मैंने दोनों पार्ट्स को आंसर किया ही नहीं किया है, और ऐसे तो नहीं कि मैंने कुछ ज़्यादा लिख दिया या कुछ पॉइंट मिस कर गया हूँ, ठीक है। सो वो आपको वेरीफाई करना है, वो आपको ध्यान देना है एक बार। और जल्दी से ये सारा कुछ करने में आपको बेटा पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा एक क्वेश्चन में। अगर बड़ा क्वेश्चन है तो, छोटा क्वेश्चन है तो हार्डली दो ढाई या तीन मिनट, ठीक है। एंड लास्ट थिंग जो आपको ध्यान में रखना है, दैट्स कीवर्ड्स अंडरलाइन। बेटा आप सोचो कि आपके एग्जामिनर के पास कम से कम सौ कॉपीज है, सौ बच्चों का पेपर है, ठीक है, जो आपकी टीचर है जो पेपर चेक करेगी। बेटा क्या उस एक टीचर के लिए सौ बच्चों का पेपर चेक करना ईजी है? बिल्कुल भी नहीं, राइट, बिल्कुल भी इजी नहीं है। तो टीचर्स क्या करते हैं, आई माई सेल्फ अ टीचर, अगर मैं खुद एक टीचर हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, अगर मेरे पास कॉपीज आती है, मैं क्या देखूंगी कि बच्चे ने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड्स लिखे हैं या नहीं लिखे हैं। अगर वो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं आंसर में तो मुझे समझ में आ जाता है हाँ इस बच्चे को कॉन्सेप्ट क्लियर है, ठीक है, एंड इसने काफ़ी हद तक आंसर ठीक लिखा है। तो आ, टीचर वही कीवर्ड्स देखता है और उस कीवर्ड्स के बेसिस पे नंबर दे देता है कि सपोज टीचर को चाहिए कि इस आंसर में ये पांच वर्ड ज़रूर होने चाहिए। अगर वो पांच वर्ड उस आंसर में हैं, सो और अगर वो एक नंबर का या दो नंबर का क्वेश्चन है, दो नंबर का क्वेश्चन है, वो पांच कीवर्ड टीचर को चाहिए, वो दो नंबर आपको एज इट इज मिल जाएंगे अगर वो पांच कीवर्ड आपने लिखे हैं। तो अगर बेटा टीचर ढूंढे उन कीवर्ड्स को, उससे ज़्यादा अच्छा है ना आप उन्हें अंडरलाइन कर दो आंसर लिखने के बाद कि मैम ये ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये ये वर्ड इसमें इंपॉर्टेंट है। टीचर उन वर्ड्स को देखेगा, उसको और खुशी होगी और वो और एक बारी बिल्कुल भी ऐसे इधर उधर ना देख के आपको सीधे सीधे फुल मार्क्स दे देगा। सो, ये एज एन एक्सपीरियंस मैं आपको बता रही हूँ कि जब भी एग्जाम्स होते हैं ये पांच चीज़ों का आप ध्यान रखोगे, बेस्ट आंसर आप प्रोवाइड करोगे अपने टीचर को और टीचर फुल मार्क्स देकर ही जाएगा, हंड्रेड परसेंट पक्का, ठीक है। So keeping these points in mind, इन पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए मैं आपको कुछ क्वेश्चन समझाऊंगी, ठीक है। ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि इन क्वेश्चंस, इन पॉइंट्स के बेसिस पे मैं आपके लिए लेके आई हूँ। So guys let's start practicing some important questions, उनका आंसर कैसे लिखना है, ठीक है। शुरू कर दे बच्चे, चलो। तो बेटा पहला क्वेश्चन है, ये बच्चे हमारा कितने मार्क्स का क्वेश्चन आता है? ये बच्चा हमारा टू मार्क्स का क्वेश्चन आता है। कितने मार्क्स का? या तो वन मार्क का आ सकता है, ठीक है, या फिर ये आपका टू मार्क्स का भी आ सकता है कि कुछ टीचर्स क्या करते हैं, अगर वन मार्क का देते हैं तो वो हाफ मार्क दे देते हैं डेफिनेशन को, that what is an antibiotic, और हाफ मार्क्स में वो रख देते हैं एग्जाम्पल। सो इस तरीके से एक नंबर का। या कई बार टीचर्स क्या करते हैं कि एक मार्क का डेफिनेशन, एक मार्क का एग्जाम्पल। सो ये वन मार्क या टू मार्क दोनों में से किसी भी कैटेगरी में आ सकता है। अब आपसे सिंपली क्या पूछा है कि एंटीबायोटिक क्या है, डिफाइन करना और एक एग्जाम्पल देना है। सो बच्चे अगर मैं सिंपली एंटीबायोटिक्स की बात करूं, anti means against, biotic means some organism. किसी ऑर्गेनिज्म के अगेंस्ट जो मेडिसिन काम करें उन्हें एंटीबायोटिक बोलते हैं। किस ऑर्गेनिज्म के अगेंस्ट ये काम करती हैं? बैक्टीरियाज। सो एंटीबायोटिक्स बेटा वो मेडिसिन हैं जो कि फाइट करती है अगेंस्ट बैक्टीरियल इन्फेक्शन। अब बेटा बैक्टीरियल इन्फेक्शन सिर्फ ऐसा नहीं है ना कि सिर्फ आ, इंसानों में होता है, बेटा बैक्टीरियल इन्फेक्शन इंसानों में भी होता है, एनिमल्स में भी होता है। जैसे कि एग्जाम्पल लें एंथ्रैक्स है ना, जो कैटल्स होते हैं, गाय भैंस होते हैं, उनके पैरों में छोटे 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 कीड़े हो जाते हैं जिससे जख्म हो जाते हैं, उनको इंजरीज हो जाती है, ठीक है। सो बच्चे जो बैसिलस एंथ्रेसिस है ये एक बैक्टीरिया है, ये बेटा एंथ्रैक्स वो जख्म वो इंजरीज कॉज करता है, कीड़े कर देता है कैटल्स के पैरों में, जिसकी वजह से बेटा उन्हें चलने में दिक्कत आती है। सो इसीलिए उनको फिर क्या दी जाती है, एंटीबायोटिक्स। हमारी बॉडी में अगर लूज मोशन हो गए, टाइफॉइड हो गया, टाइफॉइड कौन कॉज करता है, सेल्मोनेला टाइफी, राइट, बैक्टीरिया है। अगर बेटा बैक्टीरियल डिजीज हुआ, ठीक है, टाइफॉइड हुआ, तो उस केस में नॉर्मल मेडिसिन के साथ साथ जो इन्फेक्शन को ख़त्म करेगी उसके साथ साथ बेटा बिकॉज हमारी बॉडी में बैक्टीरिया है उसको किल करने के लिए उसके अगेंस्ट एक मेडिसिन लेनी पड़ेगी which is an antibiotic. So बच्चे एंटीबायोटिक्स वो मेडिसिन होती हैं जो कि फाइट करती है against the bacterial infection in people and animal. ये कैसे काम करती है? They work by killing the bacteria और by making it hard for the bacteria to grow and multiply. ये या तो बैक्टीरिया को मार देती है या ये बैक्टीरिया के लिए सर्वाइवल मुश्किल कर देती है, कि बैक्टीरिया का जीना एकदम ऐसे परेशान कर देती है उसे। कैसे? कि ये क्या करती है बेटा, बैक्टीरिया की जो सेल वॉल है उसको तोड़ देती है, ठीक है, या जो बैक्टीरिया है वो अपनी सेल वॉल के थ्रू बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहता है, राइट। बैक्टीरिया के पास सेल वॉल होती है। सो बच्चे ये क्या करती है, ये बैक्टीरिया की सेल वॉल को डिग्रेड कर देती है एंटीबायोटिक्स। सो जब बैक्टीरिया की सेल वॉल ही नहीं रहेगी तो वो स्ट्रॉन्ग ही नहीं रहेगा, राइट। सो आपसे सिर्फ पूछा है व्हाट इज एन एंटीबायोटिक, तो एंटीबायोटिक एक मेडिसिन है जो कि फाइट करती है against bacterial infection in people and animals. कैसे काम करती है? बाय किलिंग द बैक्टीरिया और by making it hard for the bacteria to grow and multiply.
एग्जाम्पल क्या है? पेनिसिलिन, राइट। सो बच्चे इसमें हमने टू द पॉइंट आंसर लिखा, दो मार्क्स का है आपके लिए, दो लाइन का आंसर है, राइट, दो, दो से ढाई लाइन का, राइट। उसके अलावा बच्चे जो दो पार्ट पूछे हैं दोनों पार्ट हमने आंसर किए। सेकेंडली हम इसमें अब कीवर्ड्स अंडरलाइन करेंगे। सो कीवर्ड्स हैं, these are the medicines that fight bacterial infection in people and animal. They work by killing the bacteria or by <clears throat> making it hard for bacteria to grow. ठीक है, so these are just the words, ये आप अंडरलाइन कराओगे, you will get full two out of two marks, या वन मार्क का होगा तो वन मार्क। क्लियर है? चलो ये हमने बात की वन मार्क या टू मार्क क्वेश्चन की। आगे बढ़ते हैं। ये बच्चे आपका थ्री मार्कर क्वेश्चन है। कौन सा है बच्चे? ये आपका थ्री मार्क्स में आ जाता है। अब बेटा वो जो थ्री मार्क्स हैं वो किसी भी तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो सकते हैं कि अगर फर्स्ट पार्ट है what are the various ways to prevent the disease, what is immunization. So बच्चे सेकंड वाले में आपको सिर्फ डेफिनेशन लिखनी है what is immunization. So teacher ये भी कर सकते हैं कि वो फर्स्ट और सेकंड पार्ट को 1.5, 1.5 ईच में डिस्ट्रीब्यूट कर दे कि पहला पार्ट डेढ़ नंबर का, दूसरा पार्ट डेढ़ नंबर का। बट टीचर ये भी कर सकते हैं कि पहले में वेज पूछे, सो वेज एक से ज़्यादा यानी कि दो या तीन तरीके हो सकते हैं डिजीज़ को प्रिवेंट करने से, करने के लिए। सो बच्चे वो फर्स्ट पार्ट को टू मार्क्स का रख सकते हैं और सेकंड पार्ट को वो वन मार्क का रख सकते हैं। This can depend. सो अगर थ्री मार्कर क्वेश्चन पूरा एक कंप्लीट भी आ सकता है या वो पार्ट्स में भी डिवाइड हो सकता है। सो, अगर हम इसका आंसर देखें फर्स्ट पार्ट का, so we can prevent disease in two ways. हम दो तरीके से डिजीज को प्रिवेंट कर सकते हैं। अब ये दो तरीके हैं तो ये टू मार्क्स का भी हो सकता है फर्स्ट पार्ट, राइट, या फिर वो इक्वली 1.5, 1.5 में दोनों पार्ट्स को डिवाइड कर सकते हैं एग्जामिनर, जो पेपर जिन्होंने बनाया होगा। दो तो बेटा दो तरीके हैं। पहला तरीका है जनरल वे, जनरल तरीका कि अगर मुझे तबीयत खराब हुई मैं डॉक्टर के पास बाद में जाऊंगी, पहले मैं घर पे ही कुछ फर्स्ट एड लूंगी। So that is a general way कि मुझे सर में दर्द है सो मैं घर पे ही सर दर्द की दवाई लूंगी एंड then I will see कि अगर मुझे दो तीन दिन में ठीक नहीं होगा तो मैं डॉक्टर के पास जाऊंगी। सो जनरल वे इज जो जनरल ट्रीटमेंट हम अप्लाई करते हैं घर पे, ठीक है। सो जनरल वे क्या है? By preventing exposure to infectious microbe. कैसे कर सकते हैं? By providing safe drinking water and public hygiene, कि साफ पानी पिए, हाइजीन मेंटेन रखें, and by providing proper and balanced diet.
बैलेंस डाइट लें, ठीक है। जब हम बीमार होते हैं, हमारी तबीयत खराब होती है, तो हम अगर जितना अच्छा खाना खाते हैं बॉडी उतनी जल्दी रिकवर करती है, right. So this is the general way, ठीक है। फिर बेटा स्पेसिफिक वे क्या है? स्पेसिफिक वे है बाय इम्यूनाइजेशन। इम्यूनाइजेशन के थ्रू हम प्रिवेंट कर सकते हैं डिजीज को। अब बेटा सेकंड पार्ट में ऑलरेडी पूछा है व्हाट इज इम्यूनाइजेशन, सो आप वहां भी आंसर कर, आप वहां आंसर कर दोगे। सो बेटा सेकंड पार्ट क्या है, what is immunization? So it's a process of developing immune power in the body to fight against the disease is called immunization. In the process of immunization, a vaccine is introduced into the body due to which immune power of the body improves. ठीक है। सो बच्चे अगर मैं यहाँ पे बात करूँ इम्यूनाइजेशन में क्या होता है, हमें डॉक्टर वैक्सीन लगा देते हैं, राइट। जैसे अगर हम बात करें, हमें बचपन में बहुत सारी वैक्सीन्स लगती हैं। वैक्सीन्स क्या होती है बेटा? स्पेशल मेडिसिन्स, स्पेशल डोजेस, जिसमें जो माइक्रोब है, सपोज अगर मैं बात करूं एड्स की, तो एड्स कौन कॉज कर रहा है? एचआईवी। या फिर अगर हम बात करें टेटनस की, सो बच्चे जो हमें बचपन में इंजेक्शन लगता है, उस इंजेक्शन में क्या होता है, जो ऑर्गेनिज्म टेटनस कॉज करेगा वो माइक्रोब को क्या किया जाता है, वीक करके हमारी बॉडी में डाल दिया जाता है, जिसकी वजह से बेटा हमारी बॉडी में ना एक मेमोरी, एक याद बन जाती है सेल्स में कि भाई अच्छा ये ऑर्गेनिज्म है, ये अभी आया है, हमने पहचान लिया। बिकॉज वो माइक्रोब जो हमारी बॉडी में बचपन में डाला गया इंजेक्शन के थ्रू वो वीक था, तो हमारी बॉडी में ज़्यादा इन्फेक्शन नहीं फैला पाएगा। बट जब उससे हमारी बॉडी की सेल्स लड़ाई कर रही होंगी तो हमें थोड़ा सा बुखार आएगा, थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, ठीक है, बट वो दो तीन दिन में ठीक हो जाएगा बिकॉज वो माइक्रोब जो है वो बहुत वीक है और हमारी सेल्स उसे मार देंगी, ठीक है। फिर बेटा जब आगे चल के अगर वो माइक्रोब हमारी बॉडी में वापस से आता है तो हमारी सेल्स को पता चल जाएगा, क्योंकि एक मेमोरी बन गई कि ओके ये पहले आया था, अब ये दोबारा आया तो इसको एंटर नहीं करने देना है, वो हमारी सेल्स उसे वहीं की वहीं रोक देंगी। सो दैट इज इम्यूनाइजेशन, कि जो प्रोसेस है इम्यूनाइजेशन का, इसमें इम्यून पावर डेवलप की जाती है बॉडी में to fight against the disease, इसे हम बोलते हैं इम्यूनाइजेशन। इसमें क्या होता है कि वैक्सीन इंट्रोड्यूस की जाती है हमारी बॉडी में, जिसकी वजह से जो इम्यून पावर है बॉडी की वो इम्प्रूव हो जाती है, राइट right? और बेटा अगर फर्स्ट पार्ट में बात करूँ तो by preventing exposure to infectious microbe, general way क्या है कि आप रोक दो माइक्रोब को बॉडी में एंटर करने से पहले कि जनरल वे आसपास गंदगी होने की वजह से, खराब पानी, खराब खाना खाने की वजह से या पीने की वजह से पानी खरा, गंदा पानी पीने की वजह से डिजीज़ होता है। सो, अगर आप उन्हीं को रोक दो तो डिजीज़ होंगे ही नहीं, right. So this is a general way of preventing the disease कि होने से पहले ही डिजीज़ को रोक दो। बट अगर हो जाए उस केस में क्या, आपकी बॉडी की जो सेल्स हैं उनके पास एक मेमोरी होनी चाहिए कि अच्छा ये आया है, ये पहले भी आया था, अब फिर आया है ये माइक्रोब, इसको मार देना है, ठीक है। सो बच्चे सिंपली ये हो जाएगा आपका थ्री मार्क्स का आंसर। ये आप लिख के आओगे इस तरीके से by marking the keywords. So इसमें कीवर्ड्स हो जाएंगे by drinking safe, by providing safe drinking water and public hygiene and by providing proper and balanced diet. These are the general ways, ठीक है। सो दिस इज हाउ अगर आप इन दोनों पार्ट्स को आंसर कर देते हो you will get complete three marks. Clear है? चलो तो बेटा आगे बात कर लेते हैं नाउ द फाइव मार्कर क्वेश्चन की। ये बच्चे आपका फाइव मार्क्स में पूछा जाता है। सो क्वेश्चन क्या है that what are the different means by which infectious diseases are spread. किन किन तरीकों से इन्फेक्शियस डिजीज फैलते हैं। सो, बच्चे क्या डिफरेंट तरीके हैं इन्फेक्शियस डिजीजेस के फैलने के। पहला तरीका है थ्रू एयर। एयर के थ्रू बच्चे बहुत सारे इन्फेक्शियस डिजीज या इन्फेक्शंस आते हैं। सपोजिटली अगर मुझे कोल्ड है और मैं एकदम बहुत तेज मैंने स्नीज किया, छींका, तो मेरे छींकने की वजह से जो मेरी ड्रॉपलेट्स थी, वाटर ड्रॉपलेट्स, स्नीज ड्रॉपलेट्स, आसपास कोई भी खड़ा होगा वो उसके ऊपर गई। सो बच्चे उसको भी इन्फेक्शन हो जाएगा। कोरोना वायरस में यही तो था कि we should wear the mask, हमें मास्क पहन के रखना है एंड वन आर्म डिस्टेंस पे रहना है, राइट। क्यों? क्योंकि अगर हम वो इंसान दूर है या हम उस इंसान से दूर हैं और बाय चांस हमें इन्फेक्शन हो गया तो हम किसी और को ट्रांसमिट नहीं करेंगे क्योंकि हम दूर खड़े हैं। So through the air, right, बहुत सारे डिजीजेस, बहुत सारे इन्फेक्शियस डिजीजेस फैलते हैं। सो, इसमें क्या है कि जैसे कि लिटिल ड्रॉपलेट्स जो हैं इन्फेक्टेड पर्सन की स्नीज करने पे गई या कफ करने पे गई, तो जो भी इंसान खड़ा होगा पास में, जो माइक्रोब है, चांसेस होंगे कि वो स्टार्ट कर देगा एक न्यू इन्फेक्शन एक नए इंडिविजुअल में। एग्जाम्पल ऐसे डिजीज का कोल्ड, निमोनिया एंड ट्यूबरकुलोसिस।
ठीक है। फिर बेटा दूसरा तरीका है थ्रू वाटर। वाटर के थ्रू भी फैल सकता है कि गंदा पानी, लाइक हमें बोला जाता है कि घर में पानी और खाने को ढक के रखें। क्यों? क्योंकि बेटा जो फ्लाइज एंड मॉस्किटोज, मक्खी मच्छर होते हैं, वो बाहर गंदगी पे बैठते हैं, वो आके आपके खाने पे बैठेंगे, ये पानी में गिर गए, आप क्या करते हो, पानी से निकाल देते हो and then you keep on using that water, आप उस वाटर को वापस यूज कर लेते हो। या फिर कई घरों में अभी आरओ भी नहीं होगा, कई जगह होता है। सो बच्चे जो वो पानी है दैट इज डर्टी वाटर, उसमें कुछ ना कुछ इन्फेक्शियस माइक्रोब होगा। कुछ लोगों को नहीं होता उससे प्रॉब्लम, क्यों? क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है। बेटा अगर सपोजिटली मैं और मेरी एक फ्रेंड है, हमने सेम खाना खाया बट उससे मुझे कुछ प्रॉब्लम हो गई, ठीक है, या मुझे पेट दर्द हो गया और वो एकदम फाइन है, सो इसका मतलब क्या है, उसमें कुछ ना कुछ खाने में खराबी थी, कुछ ना कुछ इन्फेक्शियस था जिसकी वजह से मुझे इन्फेक्शन हुआ, बट मेरी फ्रेंड को क्यों नहीं हुआ? उसको भी हुआ होगा बट उसका माइक्रोब, उसका, अ, इम्यून सिस्टम बहुत स्ट्रांग है जिसकी वजह से उसने इन्फेक्शन को फाइट कर लिया। मेरा इम्यून मेरा इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रांग नहीं होगा, सो मैं फाइट नहीं कर पाई, इसीलिए मुझे इन्फेक्शन हो गया। सो बच्चे थ्रू द वाटर, बिकॉज जो एक्सक्रीटा है, ठीक है, अगर उस पे मच्छर या मक्खी बैठते हैं और वो हमारे पानी में जाते हैं और वो पानी हम कंज्यूम कर लेते हैं, तो बेटा इन्फेक्शियस एजेंट जो है हमारे गट में, हमारे पेट में चला जाता है एंड दैट कॉजेज कॉलरा। क्या कॉज करता है? Cholera. So cholera mainly drinking water की वजह से होता है, जहाँ पे बच्चे लोग बिना आरओ का, बिना साफ सुथरा पानी, गंदा पानी यूटिलाइज करते हैं, पीते हैं, ठीक है, कंज्यूम करते हैं। सो कॉलरा कॉजिंग माइक्रोब जो है वो कहाँ से एंटर करता है? होस्ट की बॉडी में या किसी की भी बॉडी में, by the water they drink and causes disease in them. So ये डिजीजेस जो हैं ये कब होते हैं? जब एब्सेंस हो safe supplies of drinking water की। जब हमारे घरों में साफ सुथरा पानी नहीं आता तब ये डिजीज कॉज होते हैं, ठीक है, और अगर हम उस पानी को कंज्यूम कर लें तो। फिर बच्चे दूसरा तरीका क्या है? Through sexual contact. Sexual contact के थ्रू, जैसे कि अगर there are so many diseases जो कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेज होते हैं, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के थ्रू ट्रांसमिट होते हैं, जैसे कि एड्स। अगर किसी भी इंसान को एड्स है और उसके साथ किसी हेल्दी पर्सन ने सेक्सुअल कॉन्टैक्ट किया which is unprotected, unprotected sexual intercourse हुआ हो, या किसी भी थ्रू उन दोनों का बॉडी फ्लूइड एक्सचेंज हुआ हो, हमारी बॉडी का जो फ्लूइड होता है जैसे कि, अ, सीमेन हो गया, वजाइनल डिस्चार्ज हो गया, हमारा स्वेट हो गया, सलाइवा हो गया, ये सारे बेटा बॉडी फ्लूइड्स होते हैं। जब ये ऐसे कांटेक्ट में आ जाते हैं, हम उसे कंज्यूम कर लेते हैं किसी इन्फेक्टेड पर्सन से, इन दैट केस सेक्स ये डिजीजेज होते हैं। सो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से भी डिजीज होते हैं, जैसे कि सिफिलिस एंड एड्स, ये ट्रांसमिट होते हैं through the sexual contact from one partner to other. So other than sexual contact, AIDS virus जो है ये ब्लड टू ब्लड कॉन्टैक्ट से भी हो सकता है। Blood is also a fluid, blood भी एक फ्लूइड है हमारी बॉडी का। सो, कई बार क्या होता है कि खराब ब्लड चढ़ा दिया जिसमें एड्स का माइक्रोब, एड्स का वायरस है, वो ब्लड अगर हमने किसी हेल्दी पर्सन को चढ़ा दिया फॉर एनी कंडीशन, या जो ड्रग एडिक्ट्स होते हैं वो सेम नीडल्स यूज़ करते हैं, सेम नीडल्स यूज़ करते हैं ड्रग्स लेने के लिए। सो उस केस में अगर किसी एक को एड्स है तो दूसरा जो हेल्दी है उसे भी हो सकता है, राइट। कई लोग सिगरेट सेम यूज़ करते हैं, राइट, साथ में they smoke same from the same cigarette, so उस केस में भी बेटा उनका सलाइवा कॉन्टैक्ट में आएगा, that also causes the AIDS, right. उसके अलावा बेटा इन्फेक्टेड मदर से बेबी में आ सकता है थ्रू द प्रेगनेंसी या ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम पे, क्योंकि बेटा प्रेगनेंसी के टाइम पे मदर से बच्चे में जो ब्लड है वो पास होता है प्लासेंटा के थ्रू, दैट ब्लड जो मदर का जो ब्लड है वो इन्फेक्टेड है, बच्चे में जाएगा, बच्चे में भी एड्स का वायरस पहुँच जाएगा, राइट। उसके अलावा बेटा वेक्टर्स के थ्रू डिजीज कॉज होते हैं। कैसे कि कई जो फीमेल अनोफिलीज मस्किटो है, राइट, जो कि मलेरिया कॉज करती है। अब बेटा फीमेल अनोफिलीज मस्किटो में तो ऐसा कुछ नहीं है कि वो मलेरिया कॉज करते हैं, बट फीमेल अनोफिलीज मस्किटो जो है ये बेटा जो प्लाज्मोडियम है, राइट, जो हमारा प्लाज्मोडियम है जो कि कॉज करता है मलेरिया, प्लाज्मोडियम कॉजेज मलेरिया। तो बेटा प्लाज्मोडियम हमारी बॉडी में ऐसे ही नहीं आ जाता, प्लाज्मोडियम आता है किसके थ्रू? एक वेक्टर के थ्रू, यानी एक सहारे, एक कैरियर के थ्रू, किसी के सहारे आता है। तो किस जिसके सहारे आता है उस ऑर्गेनिज्म को हम बोलते हैं वेक्टर। सो वेक्टर कौन हो जाएगा प्लाज्मोडियम का? It is the female Anopheles mosquito, right. So इसके थ्रू बॉडी में आता है प्लाज्मोडियम हमारी, एंड क्या कॉज करता है बेटा? मलेरिया। सो, कुछ एनिमल्स हैं जो कि कैरी करते हैं इन्फेक्शियस एजेंट को from a sick person to another potential host. उन एनिमल्स को हम इंटरमीडियरीज बोलते हैं या फिर वेक्टर्स। सो बच्चे जो कॉमनेस्ट वेक्टर है, सबसे कॉमन वेक्टर, वो है मस्किटो, जो कि स्प्रेड करता है मलेरिया। कौन सा मस्किटो? फीमेल अनोफिलीज मस्किटो। कौन से ऑर्गेनिज्म को ट्रांसफर करता है हमारी बॉडी में? प्लाज्मोडियम को, राइट। सो बच्चे जो फीमेल अनोफिलीज है उसको काफी न्यूट्रिशियस फूड की जरूरत होती है in the form of blood, ठीक है। So so in order to able to lay mature eggs, right. इसीलिए बेटा जो फीमेल अनोफिलीज मस्किटो है वो हमारी बॉडी जब हमें काटती है वो प्लाज्मोडियम ट्रांसफर कर देती है। सो दिस इज हाउ हमारी बॉडी में डिजीजेस होते हैं, the different means by which infectious diseases are spread. अब बेटा इस आंसर में मैंने कुछ कीवर्ड्स में मार्क कर रहे हैं, टीचर जब इन्हें रीड करेगी उसे पूरा आंसर पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, उन्हें समझ आ जाएगा कि अच्छा बच्चे को आता है, उसने पूरा आंसर लिखा है, वो इसमें आपको फाइव के फाइव मार्क्स दे देगी, ठीक है। चलो सो बच्चे now differentiate between infectious and non infectious disease. बच्चे जब भी हमसे डिफ्रेंशिएट पूछा जाता है, ठीक है, ये डिफ्रेंशिएट आपसे टू मार्क्स में भी पूछा जा सकता है या फिर थ्री मार्क्स में भी पूछा जा सकता है। और बच्चे डिफ्रेंशिएट वाले क्वेश्चंस जो होते हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, क्योंकि इन क्वेश्चंस के थ्रू आपके ऑलमोस्ट तीन से चार क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाती है। कैसे? अगर आपसे पूछा इन्फेक्शियस डिजीज क्या है, ये चार पॉइंट्स आपके पास रेडी हैं। आपसे पूछा सिर्फ कि नॉन इन्फेक्शियस डिजीजेस क्या है, चार पॉइंट्स आपके पास रेडी हैं। डिफरेंस पूछा, डिफरेंस रेडी है। उसके अलावा आपसे वन मार्क में पूछ लिया give an example of one infectious disease, या वन मार्क में पूछ लिया what are infectious disease, give an example. So इस तरह से आपके क्वेश्चंस चार से पांच क्वेश्चंस ऐसे ही प्रिपेयर हो जाते हैं। सो, जब भी डिफरेंशिएट आए आप पैराग्राफ फॉर्म में आंसर नहीं लिखेंगे, ऑलवेज हमेशा डिफरेंस को हम टैब्यूलर फॉर्म में लिखते हैं, टेबल की फॉर्म में, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैं टेबल की फॉर्म में लेके आई हूँ कि आपने पहला पॉइंट इन्फेक्शियस डिजीज का लिखा तो उसके just opposite non infectious disease का पहला पॉइंट होगा, ठीक है, आमने सामने। सो ये ऐसे आप टैबुलर फॉर्म, टेबल की फॉर्म में आंसर लिख के आओगे जब भी डिफरेंशिएट पूछा जाएगा। ये बेस्ट तरीका है डिफरेंशिएट को आंसर करने का। पैराग्राफ फॉर्म में लिख के आओगे, टीचर पजल हो जाएगा कि आपने ये पॉइंट लिखा नहीं लिखा, एंड वहां पे वो मार्क्स कट कर लेंगे। बेटा पेपर को जितना सिंपल बना सकते हो टीचर को समझने के लिए उतना सिंपल पेपर आप बना के आओगे, लिख के आओगे बेस्ट तरीके से कि टीचर जो है, बेटा जब टीचर्स को बहुत ज़्यादा टाइम लगता है ना पेपर चेक करने में, जब हैंड राइटिंग गंदी है या गंदे तरीके से आंसर लिखा है, मेसी तरीके से लिखा है, हाँ ऑर्डर में नहीं लिखा है, तो टीचर का बहुत दिमाग खराब होता है, वो मार्क्स काट लेते हैं।
ठीक है। सो इसीलिए बोल रही हूँ बहुत कायदे में ढंग से आंसर लिख के आएंगे आप लोग, प्रॉपर मैनर में, जो जो तरीका मैंने बताया उनको ध्यान में रखते हुए, ताकि आपका कहीं भी एक भी मार्क्स कटने का स्कोप ना हो। सो बच्चे आंसर देख लेते हैं। इन्फेक्शियस डिजीजेस, इन्फेक्शन कब होता है? किसी एक्सटर्नल सोर्स से, ठीक है, किसी भी दूसरे एजेंट या सोर्स के थ्रू हमारी बॉडी में इन्फेक्शन एंटर करता है। सो ये किसकी वजह से होता है? एक्सटर्नल या एक्सट्रिंसिक फैक्टर की वजह से, कि किसी दूसरे ने छींका, राइट, उसकी स्नीज ड्रॉपलेट्स आई जिसकी वजह से मुझे भी इन्फेक्शन हो गया। वहीं बेटा नॉन इन्फेक्शियस, जिसके लिए कोई इन्फेक्शियस एजेंट इन्वॉल्व नहीं है, मेरी बॉडी में कुछ ऐसा हुआ कि जिसकी वजह से मेरी बॉडी में कुछ इन्फेक्शन हो रहा है, ठीक है, मेरी बॉडी उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। So that is simply these are generally occur due to internal और इंट्रिंसिक फैक्टर्स। फिर बच्चे these are caused by the attack of pathogens, इसमें कोई इन्फेक्शियस माइक्रोब या पैथोजेंस इन्वॉल्व होते हैं जैसे कि बैक्टीरिया। सो इसमें आप वर्ड हाईलाइट करोगे पैथोजेंस, ठीक है। यहाँ पे ये कॉज कब होते हैं? कोई भी फैक्टर इन्वॉल्व हो सकता है कि आपकी सेल्स में प्रॉब्लम आ रहा है, ऑर्गन में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, बट कोई लिविंग पैथोजन इन्वॉल्व नहीं होगा। अदर देन लिविंग पैथोजन कोई और फैक्टर हो सकता है, कोई इन्फेक्शियस एजेंट ना होके कुछ भी और चीज़ हो सकती है जिसकी वजह से इन्फेक्शन, जिसकी बॉडी में ये डिजीज हो रहा है, ठीक है। फिर बच्चे third, that these can spread from infected person to healthy person. ये स्प्रेड हो सकते हैं इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन में, but <clears throat> non infectious diseases spread नहीं हो सकते, दे कैन नॉट स्प्रेड। अगर सपोजिटली किसी एक इंसान को कैंसर है, ठीक है, क्या वो किसी दूसरे इंसान में हो सकता है? नहीं, बिकॉज कैंसर जो है, राइट, कैंसर जो है, अगर मैं बात करूं कैंसर की, तो cancer is a non infectious disease, right. फिर बच्चे इन्फेक्शियस डिजीज जो कि ट्रांसमिट होते हैं थ्रू डायरेक्ट कांटेक्ट, जब भी डायरेक्ट कांटेक्ट हो या किसी मीडियम के थ्रू ये हमारी बॉडी में इन्फेक्शंस एंटर करते हैं। वहीं बेटा यहाँ इन्फेक्शन कब होता है? जब हमारी बॉडी में डायरेक्ट कांटेक्ट ना हो, ठीक है, जब हमारी बॉडी में कोई डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं होता, लाइक एज इन कोई हेरिडिटरी प्रॉब्लम है कि जो दिक्कत पेरेंट्स में थी हमारे सेम हम में आ गई, ठीक है, या हमारी बॉडी में कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से कि कोई इंसान बहुत अल्कोहल पी रहा है, सो उसकी वजह से उसके लिवर में प्रॉब्लम आ गई, बहुत स्मोकिंग कर रहा है तो लंग्स में प्रॉब्लम आ गई, ठीक है। So these are non infectious diseases. So non infectious disease का एग्जाम्पल है कैंसर। वहीं अगर मैं इन्फेक्शियस डिजीज़ के एग्जाम्पल की बात करूं, सो बच्चे यहाँ पे हमारा जो एग्जाम्पल होगा दैट्स टाइफॉइड, सिंपल, या कोरोना वायरस बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, right. So these are the examples. Clear है कि हमने कैसे लिखने हैं आंसर? सो बच्चे ये चीज़ काफ़ी बार होती होगी कि जो टॉपर्स होते हैं एग्जाम में वो अपना पेपर नहीं दिखाते, मैं नहीं दिखाऊंगा या मैं नहीं दिखाऊंगी। Relatable, right, some relatable stuff. मैं ऐसे नहीं करती थी बिकॉज uh, मैं उतनी टॉपर नहीं हुआ करती थी। I was like okay okay ठीक है। सो, और अगर कभी टॉप करा भी है तो मैंने ऐसे नहीं किया बिकॉज मुझे पता है कि अगर कल को मुझे ज़रूरत होगी सो कोई नहीं बताएगा, लेट इट बी। सो ये चीज़ थोड़ा रिलेटेबल है, राइट? वो होगा, सबके साथ हुआ होगा और कई बच्चों ने किया भी होगा। सच्ची सच्ची बताना कि कौन किस किस ने ऐसे किया है, कमेंट सेक्शन में मुझे बता के जाना, ठीक है, कि किस किस ने ये एक्सपीरियंस किया है कि उनके साथ ऐसा किया हो टॉपर्स ने, या जो टॉपर्स हैं उन्होंने कभी ऐसा किया हो। सच्ची सच्ची बताना, और अगर नहीं किया तो भी बताना कि मैम नहीं हमने नहीं किया, फिर मैं तुम्हें शाबाशी दूंगी कि वेरी गुड। यार फ्रेंडशिप निभाते हैं यार, ऐसे नहीं, ठीक है। तो सच्ची सच्ची बताना पक्का से, ठीक है। अब बेटा देख लेते हैं कुछ होमवर्क क्वेश्चंस। सो ये बच्चे कुछ होमवर्क क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेके आई हूँ। सभी बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन में इनका आंसर देके जाएंगे, एक एक बच्चा please, I really want to know. Okay, so बच्चा क्वेश्चन नंबर वन है that how can dehydration of the body be prevented. Dehydration हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, बॉडी में जब पानी की कमी हो जाती है कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। Question number two, name the disease causing microbe that lives and remain active inside the host cell. कौन सा डिजीज कॉजिंग माइक्रोब है जो कि होस्ट सेल की होस्ट सेल के अंदर वो लिविंग रहता है और एक्टिव रहता है, और जब होस्ट सेल से बाहर रहता है तो एक्टिव नहीं रहता, राइट। फिर बच्चा क्वेश्चन नंबर थ्री है that name the vector of malaria. Malaria का वेक्टर बताना है कि मलेरिया कौन फैलाता है, ठीक है। एंड देन क्वेश्चन नंबर वो फोर, एक्सपैंड एड्स। एड्स की फुल फॉर्म आपको बतानी है। And then the fifth one, name the disease which causes swollen and bleeding gums. कौन से डिजीज में जो गम्स हैं, राइट, वो स्वोलन, सूज जाते हैं, फूल जाते हैं और ब्लीड करते हैं, खून निकलता है गम्स में से। सो, ये फाइव क्वेश्चन का आंसर सभी बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन में पक्का पक्का बता के जाएंगे। And then I will see कि कितने बच्चों ने आंसर किया है, फिर मैं उनको ज़रूर से एक्नॉलेज करूंगी, नेक्स्ट क्लास में शाबाशी दूंगी पक्का पक्का, ठीक है। सो, बच्चे I hope you all like the class. So ऐसे ही कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में। Till then see you all at the in that class. Till then बच्चे बाय बाय, थैंक यू।